आजकर एकने का इशू बहुत बढ़ता जा रहा है तो आज हम इसी को आयर्वेटिक प्रिस्पक्टिव से जानेंगे कि हमारे स्किन पर कोई भी अगर इरप्शन होता है तो उसके पीछे क्या कारा होता है पित दोश की वज़े से यह होता है पित में अगनी मेन होती है जब श जाना तो इससे कहा रहेगा पित आपका कंट्रोल में और जो चीज़े पित को बैलन्स करती है उसको डाइट में इन्वाल्फ करेंगे जैसे सबसे पहले तो वाटर इंटेक को आप प्रॉपर करेंगे तो पर 20 kg वन लीटर पानी हमें पीना चाहिए सीजनल जो फूट सा रह करेंगे तो इससे बोड़ी का पित काफी शांत रहेगा और आपको स्किन में काफी अगर इन सब चीज़े को फॉलो करेंगे तो आप जल्दी एक्टिकी समसा से चुटकारा पालेंगे धन्यवाद